Hello friend, popular TV serial Gumm Hai Kisi Ke Pyaar में के आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि शादी के बाद सभी ने निभाई ठक्कर परिवार की सारी रस्में तो वहीं सभी के हाथ से बने पहले रसोई के खाने को देखकर उड़े भाग्यश्री के होश। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ घर वालों और सई की खुशी के लिए जैसे तैसे सभी और रजत शादी के बंधन में बन जाएँगे तो वहीं सभी और रजत का ये सफ़र आसान नहीं होने वाला है। जहाँ शादी के दूसरे दिन पूरा का पूरा ठक्कर परिवार खाने की टेबल पर बैठ जाएगा और सभी के आने का इंतज़ार कर रहा होगा तो वहीं सभी नई नवेली दुल्हन की तरह अच्छे से तैयार होके नीचे आ जाएगी और अपने स्कूल के लिए निकल ही रही होगी कि तभी पीछे से भाग्यश्री सभी को आवाज़ देते हुए, रोकते हुए, ये कहते हुए नज़र आएगी कि कहाँ जा रही हो बहुरानी, भूल गई क्या आज तुम्हारा इस घर में पहला दिन है तो रस्म के हिसाब से आज तुम्हें अपनी पहली रसोई का खाना बनाना है हम सबके लिए, तो जल्दी से अपनी रसोई संभालो और बढ़िया सी कोई गुजराती डिश बना के ले आओ। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां राजू भाग्यश्री की बातें सुन के हैरान हो जाएगा और कहेगा कि ये कैसी बातें कर रही हो तुम श्री, पहली रसोई का खाना बनाना अलग बात है, लेकिन तुम इससे गुजराती खाना कैसे बनवा सकती हो, जबकि तुम ये बात अच्छे से जानती हो कि सभी मराठी फैमिली से बिलोंग करती है। तो वही भाग्यश्री कहते हुए नजर आने वाले कि मुझे नहीं पता, मुझे तो गुजराती डिश ही खानी है, शादी में मराठी डिश खा खा के मैं थक चुकी हूँ। सभी बेटा तू जाना किचन में जल्दी से कुछ बना ले, बहुत भूख लग रही है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ सभी चुपचाप किचन में चली जाएगी खाना बनाने के लिए, तो वही भाग्यश्री सभी की किचन में मदद करने की बजाय अपने दोस्तों को बुला लेगी और उनके साथ कार्ड्स खेलने लग जाएगी। जहाँ भाग्यश्री सभी को किचन में अकेले परेशान होता देख मन ही मन खुश हो रही होगी कि इस लड़ाकू की लड़की की आज अक्ल ठिकाने लग ही जाएगी। ये सोच कर आई होगी कि ये मेरे बेटे से शादी करके इस घर में राज कर पाएगी, तो ऐसा कभी नहीं होगा। जहां सभी सारा का सारा खाना रेडी करके टेबल पर लगा देगी, जहां भाग्यश्री के तो होश ही उड़ जाएंगे इतना सारा खाना देखकर कि इतने कम समय में सभी ने इतने सारी गुजराती डिशेस कैसे बना ली। तो वहीं दोस्तों सभी अपने खाने से जीतेगी भाग्यश्री और उसकी सहेलियों का दिल और कहानी में आएगा ज़बरदस्त मोड़। तो आप सब और अपडेट जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।